हेलो फ्रेंड्स, तो sem ki sabji तो सभी लोग बनाते हैं, लेकिन आज की ये सब्जी बहुत ही अलग तरीके से और बहुत ही झटपट से बनेगी और बहुत ही कम क्वांटिटी में आपकी सब्जियाँ बहुत ढेर सारी तैयार हो जाएँगी। तो चलिए हमें करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे देखिए मैंने सेम लिया है जो बिल्कुल फ्रेश है, तो और अच्छे से इसे ऊपर की लेयर जो होती है ना वो उसे आप निकाल लीजिए। तो चलिए इसी तरीके से हम निकाल लेते हैं। इसके जो ऊपर के लेयर होते हैं बिल्कुल सन से हो जाते हैं, इसको निकालना बिल्कुल ज़रूरी होता है, इसलिए आप इसे निकाल लीजिएगा। तो चलिए इसे निकाल लीजिए और इसे अब हम क्या करेंगे, टू पार्ट्स में इसे हम देखिए इस तरीके से हम बीच से लेयर निकालेंगे तो इसके चार पीस कट कर लेते हैं। तो ये देखिए एक के चार पीस कट कर लिया मैंने। तो इसी तरीके से आपको सभी को कर लेना है। तो चलिए हमें इसमें क्या-क्या चाहिए वो मैं आगे आपको दिखाऊंगी। वैसे आपको दिख भी रहा होगा कि हमें और क्या-क्या चाहिए। तो चलिए हम फटाफट से इस सब्जी को हम तैयार कर लेंगे। तो चलिए हमें देर भी नहीं लगेगी। बस इसे हम तैयार करने के लिए हमें एक प्रेशर कुकर चाहिए। अब गैस पे चढ़ाइए प्रेशर कुकर और इसमें डालिए मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल से इसका जो है फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है इस, इस रेसिपी का। तो चलिए इसमें डाल दीजिए दो से तीन चम्मच ऑयल डाल दीजिए अच्छे से। आप अगर कम ऑयल खा, खाते हैं तो आप कम डाल लीजिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन ये झटपट से तैयार होगी ये सब्जी। और यहाँ पर देखिए अब हमें क्या करना है कि जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा तो हाफ टी स्पून यहाँ पर जीरा ऐड कर दीजिएगा। उसके बाद इसे हम सीजर होने देंगे। और यहाँ पर देखिए लहसुन की कलियाँ हैं, मैंने यहाँ पर तीन से चार पीस मोटे साइज का था मेरे पास, तो मैंने इसे बीच से चीरा लगा दिया है और इसमें अब डाल दीजिएगा। इसका फ्लेवर जो है ना दोस्तों बहुत ही बढ़िया आता है, ज़रूर से डालिएगा और इस तरीके से आप बनाइएगा ना तो बहुत ही मज़ेदार आपकी ये सब्जी बनेगी। तो यहाँ पर देखिए झटपट से ये मैंने इसमें डाल दिया है और इसे हमें इसे अच्छा सा थोड़ा सा कलर इसका हमें चेंज करना है। यहाँ पर देख सकते हैं कि थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो गया है। तभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक पीस प्याज थी जिसे मैंने चॉप कर लिया है, इसमें आप डाल दीजिएगा। और अब इसे अच्छे से हम इसे मिक्स करते हुए हम पका लेंगे एक से दो मिनट, ज़्यादा नहीं हमें पकाना है। इसका कलर थोड़ा सा हमें ट्रांसलूसेंट कलर आना चाहिए, बस इतना ही हमें चाहिए। बस इसे इसका हमें ज़्यादा ओवर कुक हमें नहीं करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका कलर थोड़ा सा चेंज होने पर आ गया है। तो यहाँ पर देखिए कलर थोड़ा सा चेंज हो गया ना, थोड़ी सी प्याज हमारी सॉफ्ट भी हो गई है। अब हम क्या करेंगे, इसमें सेम डाल देंगे। अच्छे से वॉश कर लिया था मैंने इसे, अच्छे से पानी बिल्कुल निकाल लिया था, ठीक है। तो ऐसा ऐसा ही कीजिएगा, पानी बिल्कुल निकाल करके ही इसमें ऐड कर दीजिएगा और इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। हमें कोई भी मसाले अलग से भुनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस फटाफट से ये सब्जी तैयार हो जाएगी। एक ही प्रेशर कुकर में हम सारी चीज़ें तैयार कर लेंगे। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक मिनट उसे भी चला दिया मैंने। और अब क्या क्या यहाँ पर मटर, फ्रेश मटर मैंने लिया है, इसमें डाल दीजिए। एक कप होगी और इसमें ऐड कर दीजिए और इसे अच्छे से मिक्स करिए। इसे चलाएँगे एक से दो मिनट। हमें इतना देर तक इसे चलाना है ना कि बस इसका कच्चा फ्लेवर जो होता है, स्मेल जो होता है, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। तो इसके साथ ही यहाँ पर हाफ टी स्पून नमक भी ऐड कर दीजिएगा ताकि सब्जियों में जो है ना अच्छे से नमक एब्जॉर्ब हो जाए, जो ताकि फीकी फीकी ना लगे। तो इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हम पका लेते हैं। तो चलिए एक से दो मिनट इसे हम पकाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे, इसके साथ ही में हम आलू भी ऐड कर देंगे। तो आलू मैंने लिया था, उसे भी मैंने पीस कर लिया है। दो मीडियम साइज़ के आलू हैं ये, इसमें ऐड कर दीजिए, डाल दीजिए और इसे भी अब चला लीजिए। तो इसके साथ ही क्या हो गया कि सेम भी है, मटर है, आलू है, सभी एक साथ अच्छे से इसमें फ्राई हो जाएंगे। हमें अलग से फ्राई करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देख सकते हैं आप कि अलग से हमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो यहाँ पे देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। मैंने दो मिनट इसे अच्छे से फ्राई कर लिया है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, <clears throat> अब यहाँ पर लहसुन के का पेस्ट ऐड कर देंगे। तो एक चम्मच आप लहसुन का पेस्ट ऐड कर दीजिएगा और इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, आप अगर बिगनर्स हैं तो, तो आप ये बहुत ही इजी मेथड से मैं इसे बनाना बता रही हूँ कि आप कोई भी इसे बना सकता है। तो चलिए एक मिनट उसे भी मैंने पका लिया है, लहसुन को भी। उसके बाद कुछ मसाले ऐड कर लेंगे। तो हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून ऐड कर लीजिएगा, मिर्च पाउडर भी हाफ टी स्पून ऐड कर लीजिए, इससे कलर बहुत बढ़िया आएगा और चटपटा सा स्वाद भी आएगा। तो चलिए अब यहाँ पर ज़ीरा पाउडर हाफ टी स्पून ऐड कर लीजिए और हाफ टी स्पून धनिया पाउडर ऐड कर लीजिए। बिल्कुल बेसिक मसाले हैं। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए इसकी भुनाई कर लेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि बिल्कुल ड्राई हो चुका है, यहाँ पर सब्जी बिल्कुल तली ड्राई हो गया है। देखिए तलते हुए समय है ना, तो बिल्कुल सूखा सूखा सा लग रहा है ना। तो अब क्या करना है, इसके साथ ही हम क्या करेंगे, अब टमाटर को भी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम क्या करेंगे, एक चम्मच पहले पानी ऐड कर लेते हैं ताकि मसाले जले नहीं। तो चलिए इसे भी हम मिक्स करते हुए कर लेते हैं। उसके बाद हम टमाटर ऐड करेंगे भाई। तो चलिए यहाँ पर अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। तो चलिए अब हम टमाटर भी ऐड कर लेंगे। एक बड़े साइज़ का टमाटर था जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है, इसमें ऐड कर दीजिएगा और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो कितना आसान है इसे बनाना, तो आप भी समझ रहे होंगे ना। देख करके यह अंदाज़ा लग रहा होगा कि फटाफट से ये सब्जी तैयार हो जाएगी और मज़ेदार तो मत पूछिए, बहुत बढ़िया आता है, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे क्या कीजिएगा, नमक ऐड कर दीजिएगा साथ ही में। तो हाफ टी स्पून यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा। देखिए इस बात का ध्यान रखिएगा कि तलने के समय भी नमक ऐड किया गया है और अभी भी ऐड कर लेंगे। तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर नमक को ऐड कीजिएगा, ज़्यादा नहीं कर दीजिएगा, ठीक है। और अब इसकी भुनाई कर लीजिएगा, तब तक भुनाई कीजिएगा और स्लो फ्लेम कर दीजिएगा। उसके बाद देखिए टमाटर थोड़ा सा सॉफ्ट हो जानी चाहिए हमारी। तो इसके साथ हम क्या करेंगे, हरी मिर्च भी ऐड कर देते हैं। तीखा आपको जितना पसंद हो आप अपने हिसाब से यहाँ पर तीखा को एडजस्ट कर सकते हैं। तो चलिए ये भी मिक्स हो चुकी है।
और यहाँ पे देख सकते हैं टमाटर भी गल चुका है है ना? ये हो गया ना। तो दोस्तों, अगर रेसिपी पसंद आ रही होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिएगा ताकि हम इसे कुक कर सके अच्छे से। ज़्यादा पानी हमें इसमें नहीं डालना है, नहीं तो इसकी ग्रेवी बहुत ज़्यादा हो जाएगी, लिक्विड हो जाएगी। बस इतना ही हमें डालना है कि ये बिल्कुल सूखा सूखा सा रहे, लटपटा सा मसाला रहे, बहुत चटपटा सा स्वाद भी आए। चलिए इसको लीड को कवर करके दो विसिल हम लगा लेते हैं, उसके बाद मैं दिखाती हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने दो विसिल लगा लिया है और अब यहाँ पे देखिए ये बिल्कुल पक चुकी है। एक देखिए मैं आपको कट करके भी दिखा रही हूँ, मैश ये देखिए बिल्कुल मैशी हो गए ना आलू, तो सब्जी भी हमारे बिल्कुल गल चुकी है। तो अब यहाँ पे धनिया की पत्ती फ्रेश एकदम बिल्कुल डाल दीजिए और भी बढ़िया सा स्वाद आएगा। अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तो उसके बाद हम आपको दिखाते हैं कि ये देखिए आपकी सब्जी बिल्कुल तैयार है। ये देखिए, आप ज़रूर से मुझे कमेंट्स में बताइएगा दोस्तों कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी। बहुत ही मज़ेदार है ये लगती है। आप इसे रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए, किसी भी चीज़ के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। फिर मिलती हूँ इसी तरह से नई रेसिपी के साथ। ये देखिए बहुत ही बढ़िया आपके ये सब्ज़ी तैयार हो गई। अगर आपको थोड़ा सा इसमें ग्रेवी चाहिए तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी आप डाल दीजिए और ऐसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फिर मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ।